हेलो दोस्तों, आज के करंट अफेयर में दोस्तों आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तों। तो दोस्तों सबसे पहले डिस्कस करते हैं दोस्तों लास्ट वीडियो क्विज। तो हमारा क्वेश्चन था दोस्तों, ई आई यू द्वारा जारी इंटरनेट समावेशी सूचकांक 2019 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो भारत को सैंतालीसवां स्थान हुआ दोस्तों। ये रिपोर्ट किसके द्वारा जारी की गई दोस्तों? ई आई यू द्वारा जारी की गई दोस्तों, इंटरनेट समावेशी सूचकांक 2019 दोस्तों। इसमें सैंतालीसवां स्थान भारत को मिला है दोस्तों। तो काफ़ी सारे स्टूडेंट ने इसका करेक्ट आंसर दिया था दोस्तों, तो उन सभी को बहुत बहुत thank you दोस्तों। तो शुरू करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, हाल ही में खबरों में रहा जनरलाइज सिस्टम ऑफ प्रेफरेंसेज के संबंध में निम्न कथनों पर विचार करें। तो उपयुक्त सभी कथन बिल्कुल सही है दोस्तों। तो वन बाय वन मैं आपको कथन पढ़ के सुनाता हूँ दोस्तों। तो पहला स्टेटमेंट है दोस्तों, यह एक अमेरिकी व्यापार समझौता है। सेकंड ऑप्शन है, हाल ही अमेरिका ने भारत को इस समझौते से अलग करने की घोषणा की है। थर्ड ऑप्शन है, समझौते में अमेरिका से आयातित वस्तुओं के शुल्क में छूट प्रदान करना है। तो दोस्तों जनरलाइज सिस्टम ऑफ प्रेफरेंसेज के से रिलेटेड ये सारे स्टेटमेंट बिल्कुल सही है दोस्तों। अब बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, विश्व विश्व बैंक ने महिलाओं को पुरुषों के समान अधिकार देने के मामले में एक सौ सत्तासी देशों की रिपोर्ट जारी की है। इसमें भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो भारत को एक सौ पच्चीसवां स्थान प्राप्त हुआ है दोस्तों। इसमें रैंकिंग बनाई गई है दोस्तों कि कौन सा देश महिलाओं और पुरुष को समान अधिकार देता है दोस्तों। और ये रिपोर्ट किसके द्वारा बनाई गई दोस्तों? वर्ल्ड बैंक के द्वारा बनाई गई दोस्तों। और इसमें कितने कंट्री का सर्वे किया गया दोस्तों? 187 कंट्री का सर्वे किया गया दोस्तों, जिसमें इंडिया को 125 फिफ्थ रैंक मिली है दोस्तों। अब बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, हाल ही श्री नरेंद्र मोदी ने गुजरात में प्रधानमंत्री श्रम मंत्री योजना की आधिकारिक लॉन्चिंग की है। योजना का अंतरिम बजट 2019 में कितनी राशि आवंटित की गई? तो इस योजना के तहत दोस्तों जो योजना अलॉट की गई है दोस्तों प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा दोस्तों, और योजना का क्या नाम है दोस्तों? प्रधानमंत्री श्रम मंत्री योजना दोस्तों। इसके तहत दोस्तों 500 करोड़ का बजट आवंटित किया गया दोस्तों। अब बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी द्वारा अहमदाबाद में एक राष्ट्र एक कार्ड की शुरुआत की है, इसका उद्देश्य क्या है? तो इसका प्रमुख उद्देश्य दोस्तों परिवहन गतिशीलता बनाए रखना ही इसका प्रमुख उद्देश्य है दोस्तों, जो कि योजना की शुरुआत की दोस्तों। किसने शुरुआत की दोस्तों? प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने शुरुआत की दोस्तों।
और कहाँ पर शुरुआत की है दोस्तों? अहमदाबाद में शुरुआत की है दोस्तों। और योजना का क्या नाम है दोस्तों? एक राष्ट्र एक कार्ड इस योजना का नाम है दोस्तों। तो दोस्तों आज के करंट अफेयर पसंद आई दोस्तों तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों और इस करंट अफेयर को फेसबुक और व्हाट्सएप अकाउंट के माध्यम से अपने दोस्तों को भी ज़रूर ज़रूर शेयर कीजिए दोस्तों।